हम लाते हैं टॉक शोज और अनलिमिटेड इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटिस्ट वीडियो के बारे में अफटेट जाने सब्सक्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरिट वीडियो की तरफ नाजीन असलाम अलेकुम सेनेटर नहाल हाश्मी जेल में चले गए और तराल चौहजी और दानियाल अजीज को तल्ब कर लिया क्या है लेकि बड़ा सवाल ये है क्या क्या पाकिस्तान के साबका वजीर आजम नवाज शरीफ और उनकी साहिवजादी जनाब मौतरमा मरियम नवास की स्ट्राटिजी और हिकमत अमली क्या कामयाब नहीं हो रही उनके जो ये ताबर तोड हमले हैं पाकिस्तान की अदलिया पे सुप्रीम कोर्ट पे और जहां ये इल्जाम लगाए जा रहा है कि सुप्रीम कोर्ट तो पाकिस्तान के आमरों का या इस्टैबलिश्मन का एक जुजव है एक हिस्सा है कیا ये स्ट्रैटीजी कामयाब नहीं हो रहा है। क्या ये स्ट्रैटीजी बार बार सुप्रीम कोट को अदल्या को अपनी fulfillment देने पर मजबूर नहीं कर रही। क्या ये दबाव नहीं बढ़ा रही एक ऐसे वक्त में जब पाकिसान की अदालती नजाम के सामने कमज़ कम तीन केसे से ऐसे हैं जो नवाज शेरी सहाब और उनके खांदान के सियासी तक्दीर का फैसला कर सकते हैं और अगर ये स्ट्राइजी कामयाब हो रही है तो भला फिर पॉलिडिशन्स इस सियासी स्ट्राइजी को क्यों छोड़ेंगे इस बुर्यादी सवाल के साथ मुझे जॉइन कर रहे हैं पाकिसान के मुम्तास कानूनदान फॉर्मोस्ट कॉन्सिटूशनल एक्सपर्ट पाकिसा जब मैं आज देख रहा था जनाम मौतरम और्नेरिवल चीफ चिस्टिस अफ पाकिसान साकिब बिसार सहाब को जो जस्टिस अनलॉग कमिशन से जब बात कर रहे थे तो मुझे उनकी बहुत सी बातों से ये फील हुआ कि वो अपने आपको डिफेंड कर रहे हैं सुप्रीम क समतीन इंतहाई एहम मुकदमात के फैसले होने हैं तो वो स्ट्राटिजी कामयाब हो रही है अदलिया जो है वो दबाव में आ रही है डाक्साब पहले मैं अर्श कर दूँ कि मैं किसी जलसे में मौझूद नहीं हूँ लेकिन जिस मकाम दोहर के मोची दर्वादे में हमारा परसों जलसा है उसके इंतजामात देखने के लिए मैं आया हूँ और यहां कारकुन बरे पर जोश है परसों के जलसे के लिए यह भी सारे यहां गूम रहे हैं इंतजामात कर रहे हैं तो इस वज़ा से मैंने का यह मैं अर्ज कर दूँ वज़ाद कर दूँ कि मौझ दर्वादे जलसा हो नहीं रहा जलसा होने जा रहा है और परसों होगा डाक साथ जो आपने बात की है वो बिलकुल एक लिहाद से दुरस्त है और मैं तो बहुत अर्से से दो बातें कर रहा हूँ बहुत अर्से से 28 जुलाई से और उससे पहले से पहली बात तो जो मैं अर्ज करता हूँ कि पाकिस्तान की अदलिया ने शरीफ खांदान पे हमेशा नर्म हाथ रखा है और आज भी नर्म हाथ रखा है इसमें मैं दलाइल से बात कर सकता हूँ दूसरी बात जो मैं ये करता हूँ कि इस वक्त नवाज शरीफ और मरियम नवाज की जो हिकमत अमली है उसने यकीनन पाकिस्तान की अदलिया को आला अदलिया को बिल खसूस और जनाब बशीर साहब जो के इतसाब के जज है जो इनके मुकदमे और इतसाब रेफरंसिस सुन रहे हैं और गवाहान जो इनके खिलाफ पेश होने हैं या हो रहे हैं उन सब को बे इंतहा दबाओं में डाल दिया है और इस में कोई शक नहीं है और मैं तो समझता हूँ के चीफ जस्टिस साब जिस तरह रियक्ट कर रहे हैं कि वो एक दिन एक बयान देते हैं और उस पे बयान पे दूसरे दिन कोई वदाहत आनी शुरू हो जाती है यह भी शो करता है कि एक दबाओं है दबाओं को यह नहीं कि वो उनकी नेक नियत ही नहीं है जज साहिबान की पर उन पे है और हुदैबिया का केस और औरेंज लाइन का केस यह जो मुकदमात के फैसले हुए है हुदैबिया में ऐसा फैसला हुआ है कि जो पहले कभी जिसकी नजीरी नहीं मिलती कि फौजदारी मुकदमा भी वजाएदलमयाद हो सकता है यह शेबाद श्रीफ ने जो कसूर के वाके पर जैनब मरहूमा के पर जो उसने प्रेस कानफरेंस की जब उन्होंने एलान किया कि और अपर इमरान उली पकुडा गया जो मुल्दम है और रिनब के बाप को साथ बिठा के वो जो एक ड्रामा लगाया शेबाद श्रीफ में तो जो एक क्षेलbot वो एक खेल किया सारी कौम के साथ और उस बेचारी के बाब के साथ वो जो एक मज़ाक किया शेबाद शेवान वो जो सारी बात उसमें भी वो तस्लीम करता है खुद शेबाद श्रीफ तस्लीम करता है कि मुकदमात जो फौजदारी मुकदमात हैं वो जाहिदुम्याद नहीं होते और वो इक्ताम के करीब कहता है कि हमने तो 14 दिन में मुल्गम पकड़ दिया इंगलिस्तान में फौजदाने केस में 20 साल बाद पकड़ा गया ट्रेन रॉबरी के 35 साल के बाद पकड़े गया और उन पे मुकदमा चला हमने तो 14 दिन में पकड़ लिया तो 20 साल बाद भी अगर कतल का मुल्दम ड़केती का मुल्दम मनी लांडरिंग का मुल्दम क्योंकि ये भी ड़केती है ये कौमी ख़दाने पे ड़केती है मुनी लांडरिंग ये अगर 20 साल बाद भी पकड़ा जाए तो उदैविया केस उसको जाएदुल म्याद नहीं डिक्रेयर कर सकता और औरिंग ट्रेन जज़ों ने मतलब है ये इसका फैसले का से हुआ कि शालिमार बाग जाए बाड़ में चोब उर्जी जाए बाड़ में ट्रेन चला लो जी ट्रेन चला लो तो अदलिया अंडर प्रेशर है इसमें कोई शक्त नहीं है ये कुछ जाज़ बहुत आसाप वाले जाए तो अगला मेरा सवाल ये है कि ठीक है लेकिन जब अब देखे ना इसकी जो साइक्राजिकल कंपोनेंट है इसका जो नफसियाती कंपोनेंट है वो ये है कि जब जाह हैस सूपरीम कोट पे तावर्टोड हमले होते हैं ये कहा जाता है कि आप नाइनसाफी कर रहे हैं इसका हमें नहीं मिल रहा है आप तो किसी के इशारों पे खेल रहे हैं एक ऐसे वक bamboo में जब कि तीन केसिस जो है ज्वे से दो सुपरीम कोट के सामने एक जजज बशीर का आ अवाम फैसले कर सकता है तो जब सुप्रीम कोर्ट पर ये दवाओ है और ये केसेस भी इस किसम के हैं जहां पर तवक्व यही की जाती है लीगल एनलिस यही कहते हैं कि नवाज शरी साब को रिलीफ नहीं मिल सकती है तो ये दवाओ बढ़ाने से वो दर हकीकत सुप्रीम कोर् कर्षाई के फैसले के बाद नवाज शरीफ ने बियानात देने शुरू किये और उसकी जो गालम गलोच ब्रिगेड है उसकी तोपों का रुख अदलिया पे हुआ है और फाज पे हुआ है और इसके बाद क्यूंकि उसने ये बरमला कहा है नवाज शरीफ ने के फैसले लिखवाए कहीं से जाते हैं तो वो लिखवाने वाले तो मुन्य के अबा का नाम नहीं लेता कल पर सुन से उन्हों ने नाम लेना भी शुरू कर दिया है तो ये तो दबाव डालने का एक मैथड है जिसमें नहाल आश्मी या तलाल चौधरी को अपनी बात नहीं कर रहे है तलाल चौधरी को मैं आपको बताओं ये मतलब भी नहीं होगा कि जानता होगा कि वो PCO का जज क्या है जब वो कहता है PCO के जज हैं काबे मैंसे जिस तरह बुत उठवाए गये थे इनको उठवाओ इनको निकालो मिया साब उसको तो इलमी नहीं है कि PCO का जज अकाउन है वो उससे कहलवाया गया है उसको ये बात उसके जबान में डाली गई है और ये बात कि PCO के जज इस वक्त कोई जज ऐसा नहीं है पाकिस्टान की आला अदलिया में जिस ने PCO के तहत हलफ उठाया हो PCO तीन अपरैल दोजार साथ को प्रोविजनल कॉंसिटूशन और 15 दिसंबर को वो खतम हो गया था पर ये क्यों PCO के जाज इनको कहते हैं इसलिए कहते हैं और ये नवाज शरी मेरे से डिसकस कर चुके हैं और उस दिन में उस रात भी डिसकस किया जिस रात लांग आर्च थी और ये यूसफ रजा गजानी ने बतौर वजीर आजम इनकी ब अब्दुलमीद डोगर जो चीफ जस्टिस थे पाकिस्तान के उनके हाथों हलव उठाया क्योंके डोगर साब नवाज शरी साब ये इलजाम लगाना चाहते हैं कि जिन लोगों ने दो हजार में या 1999 या 2000 में जनल मुशर्फ के जमाने में PCO पे हलव उठाया उनको वो PCO ज जजिस कहते हैं उसमें पर सारे जाज आ जाते हैं उन में से कोई जाज में इस वक्याज में मौजूर्माज के साथ जजसाईबान के साथ वो खतम हो गई अब यह वो जजजज है जिन्होंने पीसियों के तैत हल्फ नहीं उठाया लेकिन यह कहते हैं चुके डोगर साद पीसियों जजजज था चीफ जस्स था तीन नवंबर के पीसियों के इन्होंने उन निहाल हाश्मी साहब का जेल जाना और तलाल चोहद्री और दानियाल अजीज का भुला लिया जाना अगर कंटेंट में किसी को सजा होती है तो पांच साल के लिए पारलमेंटरियन गालबन नहीं बन सकता क्या ये एनफ डिटरेंस है क्या इस सजा से नवाज शरीफ साब के लिए एक पुलिटिकल चैलेंज खड़ा हो आज सादर रुफिक साब और आज हैसन अकबाल साब गो के तरीके से वो एहतियात से लोने बोला है लेकि बहुत वो शदीद हमले कर रहे हैं तो क्या एक बहुत पुलिटिकल चैलेंज खड़ा होता अगर बरवक्त नवाज शरीफ को जब उसने आगास किया अदलिया पे अटैक का तो उसको खुद तलब कर लिया गया होता यह तलाल चौदरी या दानिया लजीज या निहाल हाश्मी यह मोरों को जो हैं मोरें उनके उनको तलब करने की बजाए है अगर पहले पहल नवाज शरीफ को तलब किया जाता तो मैं आपको यह बतात यकीन लखता हूं नवाज शरीफ अदालत में पेश होके कहता कि जिद्राब मेरा ये मकसद नहीं मेरा ये मकसद नहीं था और वो मामला एक तरह से रुख जाता अदलिया ने बहुत वक्त लिया है बहुत टाइम लिया है बहुत देर की है ये नोटिस जारी करने में ये नोटिस पहले जारी होता तो एक तरह का माफी नामा एक तरीके से न सजाओं की नौबत लेकिन अब ये रुकने वाला नहीं है ये तो बहुत ही ये तो मेरा ख्याल है मिया नवाज श्रीफ अपने मोरे जिस तरह मर्यम ने कहा है अदलिया को पेश करते रहेंगे वो किसी ना किसी से तोहीन अदालत करवाते रहेंगे लेकिन तोहीन अदालत ही के कांटेक्स में कंटेंट ही के कांटेक्स में मैं सुन रहा था कि बिलावल भुटो ने जब हामिद बीर साथ के साथ वो बात कर रहे थे एक दो दिन पहले तो उन्होंने कहा कि मैं ये तो कंटेंट है सियासदानों पे कंटेंट नोटिसेज और सजा हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी वाले तौहिने अदालत के कानून के हम नहीं है इसके के इनको सजाए हो और मैं यसी लिए कहता हूं कि नवाज श्रीफ को सबसे पहले बुला लिया होता तलब कर लिया होता उपेश होता वो मामला उसमें रफा दफा हो जाते इस तक नौब काबला बीस करोड आवाम फिर वो कहता है फैसला बुग्स से इन्होंने किया है फिर वो कहता है कि फैसला लिखता कोई है और लिखवाता कोई और है फिर वो कहता है कि इनके अवाम को अंगेख्ट करता है अवाम को जलसों में अंगेख्ट करता है कि ये फैसला वापको है वो कहते है ना मनदूर ना मनदूर तो साथ मर्यम भी इसी तरह मुझरमाना अमल के लगा रही है जजिस पे तो अब ये मामला बहुत आगे चला गया है और जजिस को चाहिए मर्याव नवास साहबा तो यह भी कह रही है कि अगर जजिस का जुडिशिरी का कंटेम्ट होता है उनकी इजद है उनका आउनर है तो फिर पर्लिमन का भी आउनर है फिर प्राइम मिनिस्टर जो एलेक्टेट है उसका भी आउनर है और उसके बारे मिए यहीं चीज़ ऐसे नि देखें नवाज श्रीफ की तारीख ये रही है कि अदलिया उसके साथ नर्म रही है बहुत दिलात रखा है और नवाज श्रीफ ने अदलिया से मिलकर पार्लिमेंट और जमूरियत के खिलाफ हर मौके पर साधिश की है महम्मद खान जुनेज़ो से शुरू हुआ है महम्मद खान जुनेज़ो अपना प्राइम निस्टर था उसके खिलाफ जो साधिश थी वो आर्मी चीफ और अदलिया के मिलाके थी आर्मी चीफ जिया-ul-हक था और उसके साथ अदलिया ती जिसने हाजी सहला के मुकदमे का फ सारा फैसला लिखा गया था इसने 1990 की इलेक्शन में असलम बेग जैनल अशलम बेग और इसाग खान से मिलके और जजिजस से मिलके वह वह इलेक्शन रिग की वो इलेक्षन रिग हुई इस पे सुप्रीम कोट का अस्वार खान के केस में फैसला है कि एलेक्षन नावाज शरीफ ने रिग कराई अइजन्सी से मिलके नावाज शरीफ ने पचानवे लाक रुपया वसूल भी किया और वो इलेक्षन रिग थी ये वी फैसला थे मैं एक ब्रेक लेलू बिल्कुल सही आप कह रहे हैं कि हमेशा अदलिया का सौफ्ट हैंड रहा एक ब्रेक मैं लेलू एक ब्रेक ब्रेक नाज़ीर वेलकम बैक सेनर्ड एतजास एहसन मेरे साथ है मोची गेट से लाहौर से जहां खासा शोर भी है अगर आप सुन सकेंगे सेनर्ड सब खुदेबिया के केस्ट में जहां सुप्रीम कूर्ट के तीन मेंबर बेंच का फैसला आया वहां नेब ने एक लारजर बेंच बनाने की इस्तदा की है और उनका पॉइंट यह है कि पहले पाँच मेंबर बेंच का फैसला आया था फिर तीन मेंबर बेंच का फैसला आया दोनों में इक डिर्फेंट फिर्ट प्रिंसिपल्स इन्वोक किये गए है इसलिए एक larger bench बनने का case जो है वो बनता है जबके हमने देखा है जनरली रिव्यू में larger bench की इस्तदा जो है वो नहीं बनी जाती है आपको क्या लगता है क्या larger bench बन सकता है डाक्ट साब आपका ज्यादतर सौाल नारों की जद में आ गया यहां मैंने रोका है फिर वरकर्ज को हुदैबिया के केस में अतजास साब जहां नैब ने इस्तदा की है larger bench की यह कह कि एक तीन member bench का फैसला आया एक पांच member bench का पहले फैसला था दोनों में एक तसादम है क्या larger bench बनता नजर आता है आपको larger bench बनना चाहिए larger bench हर्गिस बनना चाहिए क्योंके हुदैबिया का केस वैसे भी एक ऐसा केस है जिसकी अदलिया की और कानून की के दाएरे में कोई नजीर नहीं तारीख में कोई नजीर नहीं मिलती एक रेप करने वाला रेप करता है और उसका एक उसके दस और पता नहीं लगता किस ने रेप किया है लेकिन 15 साल बाद वो एक और रेप करता है और DNA दोनों का मैच कर जाता है तो वो कह सकता है पहले रेप में के मुझे आप सदा नहीं दे सकते हैं जायदलमयाद हो गई है पुलीस मिल जाती है कातल के साथ और उसका केस को डिले करती है कर डिले करती है उसको गृफतार भी नहीं करती वो कह सकता है कि अब तो मुझे सदा नहीं हो सकती कतल मैंने चाहिए किया है क्योंके मैं जायदलमयाद हो गया है फौजदारी मुकदमा जायदलमयाद नहीं होता दीवानी मुकदमा जायदलमयाद हो जाते है फौजदारी मुकदमा जायदलमयाद हो जाते है कि सुप्रीम कोट का जो रिव्यू जब उने रिव्यू फाइल किया था वहां लार्जर बेंच बनना चाहिए था वहां लार्जर बेंच ने बना देखें यहां लार्जर बेंच का जवाद है वहां लार्जर बेंच का जवाद नहीं था या लार्जर बेंच का जवाज इसलिए है कि पांच मेंबर बेंच पे जो सबसे तफसीली फैसला है जो सबसे तफसीली फैसला है वो फैसला इसके बर खिलाफ है जो तीन मेंबर बेंच का है अब तीन मेंबर बेंच का फैसला और एक तजाद पैदा हो गया है अब कमसकम साथ मेंबर बेंच का बनना चाहिए जिसमें ये मामला जाए नजर सानी के लिए ये नजर सानी के लिए और रिवियू के लिए या किसी एक जज्जमेंट या दो जज्जमेंट में मतज़ाद नतीजे निकाले हों अगर अगर अदालत ने कनक्लूजन्स निकाली हों तो ये एक एकसेप्टिड वज़ा है बुनियाद है फॉर ए लार्जर बेंच ठीक हो गया अचा अब ये विताएं कि मीडिया का एक बहुत बड़ा हिस्सा हमारी सिविल सुसाइटी बहुत से लिबरल लिखने वाले हैं अंग्रेजी एक भारात में ये कहते हैं कि किसी को भी जहांगी खान तरीन हो या नवाज शरीफ हो या और सियासदान हो ये पूरी-पूरी मुदत के लिए डिस्कौलिफाई कर देना सिक्सी टू वन एफ में ये बाद बड़ा जबर है ये बड़ा जल्म है ये ऐसा नहीं होना चाहिए और यहां शुनीद ये है इसलामबाद के जो सर्कल्स हैं लीगल सर्कल्स हैं कि शायद आदालत जो है इसको जयती है, ना मुनासिव है, इस में कोई शक मही है. क्यों गलत क्यों है? तूसरी बात ये ऐ है क्यों गलत क्यों है? एक नदीर है मैं आपको एक सुप्रीम कोर्ट की नदीर बता हूँ ग्यारां जजिस का फैसला है ग्यारां जजिस के बेंच का अस्फंध यार खान वली केस में जिसमें मैं वकील था अस्फंदियार खान वली खेस में ये देखा गया परका गया कि नैब ओर्डिनेंस के ताहित जो नायली है वो 21 साल मकरर की गई है कि अगर नैब ओर्डिनेंस के ताहित मुल्जम कुसूर वार ठहराया जाएगा तो 21 साल वो चलेगी उसकी नायली सुप्रीम कोट ने हमारे क्यों ही इस्तदा पे इसको नामुनासिब गरदाना और दो बातें की एक तो कहा कि दस साल मुनासिब है एकी साल नामुनासिब है दस साल मुनासिब है दूसरी बात जो इससे भी आहम है लेकिन अनाजास सब फरक है इस पर भी एक फरक है मेरी का बात सुने डारक साब एक बहुत इंपॉर्टन बात तो आपको अर्थ कर दो मेरी एक बात जरा जरा एक मिनिट एक जुमला बोल लें दे सुप्रीम कोट ने खुद फैसला नहीं किया सुप्रीम कोट ने तजवीज दी सिफारिश किया पार्लिमेंट को कि पार्लिमेंट कानून नाफिज करें जिसमें 21 साल से 10 साल किया जाए क्योंकि सुप्रीम कोट ने का हमारे पास ये अख्तियार नहीं है कि हम कानून बना दें तो नजीर इन पे अपलाई करेगी ये बेंच ये सिफारिश कर सकता है तजवीज दे सकता है पार्लिमेंट को कि वो 21 साल की बजाए या ताहियात की बजाए दस साल करते इसको बड़ बड़ अधजास साब फरक ये है कि एक चीज़ पनिश्मेंट है और लीडर होना कौम को कौम की लीडरशिप पॉजिशन में होना ये कोई राइट नहीं है आपका हूमन राइट नहीं है ये राइट टू लाइफ लिबर्टी राइट टू वर्क नहीं है ये तो एक तरह की कौलिफिकेशन है कि क्या आप कौलिफाइड है टू लीड अ नेशन जब आप उसके political leader होते हैं दोनों चीजों में बहुत फरक है जैसे किसी ने contempt किया उसको पांच साल की सदा हो गई तो यहां पर अगर आप restrict करते हैं एक दफ़ा एक अदालत ने देखा कि शक्त नाहल है लीड नहीं कर सकता इसमें वह quality नहीं है तो फिर तो वो तो खत्म हो गया डाक साब इस पे बहुत हो सकती है क्योंकि मिया मुम्मद नवाज शरीफ के हक में जो फैसला उनी सो तिरानवे में सुप्रीम कोड ने दिया जिसकी बुनियाद ऐसी थी के उस बुनियाद पे उसी बुनियाद पे जब मुतरमा शहीद बेनदीर भुटो पे केस चला तो फैसला बीबी के खिलाफ आ गया जबके नवाज शरीफ के खिलाफ ननी सो तिरानवे में उसके हक्वे फैसला दिया उसी बुनियाद पे अब ये कहना कि ये इस कॉमन को होल कर ले है मैं एक ब्रेक लेलू यहीं से यहीं से यहीं से यहीं से यहीं से यहीं से शुरू करते हैं एक ब्रेक के बाद नासीन वेल्कम बैक एतजाद अहसन साथ मेरे साथ हैं एतजाद साथ देखिए किसी को सजा देना, सजा मौत देदेना, किसी को जेल में डाल देना, किसी की लाइवली हुड बंद कर देना लेकिन प्राइम मिनिस्टर बनना, वजीर बनना, एम एने बनना, एम पी ए बनना, या आपका हक नहीं है हुमन राइट्स में, ये एक लीडरिशिप है, तो लीडरिशिप के उपर तो पूरी मखर्बी दुनिया में कदगने हैं, जहां एक पे इल्जाम लग जाता है एक दफ में, उन्नी सो तिरानवे में, 26 मईए उन्नी सो तिरानवे को एकसेप्ट की थी, बारा मेंबर्स का बैंच था, एक जजज ने, जो उस वक्त चीफ जिस्टिस नहीं थे, सज्जाद अली शाह ने, इखतलाफ किया था, ग्यारा जजजों ने, ये का था, कि किसी का प्राइम मिनिस्टर या लीडर्शिप रोल लेना, ये भी एक फंडामेंटल राइट है, टू असपायर फॉर एट, और ये मामला सुप्रीम कोट तेह कर चुकी है, कमाल है, कि ये कमाल इसको कहें, या कुछ नवाज श्रीफ के हक में फैसले जो होते हैं, वो सुप्रीम कोट ने, जों को भागना पड़ा, अपनी कुर्सियां गिरा के, और उसमें वुद्रा आज के वुद्रा भी चंद वुद्रा भी शामिल वो वीडियो सारे में आते हैं, सीसी टीवी में, उसके बाद भी सुप्रीम कोट ने, कोई एक्शन नी लिया, नवाज श्रीफ के खिलाफ, एक यूँ वाली, जिस्टिस के यूँ वाली टेपे, मनजर आम पे आई सुप्राइम कोट पे चली, सुप्रीम कोट ने तीन जज़ों को फारिक कर दिया, चीफ जस्टिस राषिद अजीज़ भी चा तो आतजास साब और यहाज यह क्छा है, व्यज़ बन्याडी तोर पे आण जाती है उसके अंदर जैसे आप बार बार कह रहे हैं तो जो ये है कि एक शख्स जिसको सुप्रीम कोर्ट ने नाइहल करार दिया है उसको उसकी पार्टी ये पार्लिम्ट जो है वो फिर एक एक्ट बनाती है एलेक्शन रिफॉर्म एट दोहजार सत्रा और उसको दोबारा प कि पंजाब के वजीर आजम के हवाले से नर्मी नहीं होती यूसर रजा गिलानी से नर्मी नहीं हुई उसको नायल करा दिया किसी और क्या उसने उसने को गाली दी थी सुप्रीम कोर्ट को उसने को चोरी की थी मनी लांडरिंग की थी उन्होंने सुप्रीम कोर्ट की बार ब जवाज नामानने का आइनी था आर्टिकल टू फॉर्टी एट के तहर सदर को इस्तस्ना है मुकमल इस्तस्ना है सदर पाकिस्तान को वह फैसला उन्होंने मतलब है ऐसा किया जिससे मैं इत्फाक नहीं कर सकता हूं पर उसके निकल के जिलानी ने कोई गालियां तो नहीं दी यह पंजाबी नॉन पंजाबी की बात नहीं है यू परवेव राजा परवेव अश्रफ को भी खेंचा गया सुपर्ण को भी पंजाबी था यह शरीफ खांदान शरीफ यह बिगड़े में लाड़ लें शरीफ खांदान इमरान खान को लाड़ना कहते हैं यह यह अगड़े वे लाडले हैं निया फरज outta अधलिया की गोद में पले वे लाडला आ है। इनको तो यह तो हमला करने पे आते हैं आजए चलें ये तो जजों को सब्वर्ट करते हैं तो आप देखते हैं कि लाड़नों का क्या होता है अब थोड़ा सा ये बताएं कि आप जहां मोची गेट में है जहां जलसा होने वाला है दो तीन दिन में तो क्या आपने दोबारा सेनिट की सीट का जो टिकेट लेना है ये अलेक्शन करना है उसका फैसला कर लिया है आपने नहीं मेरा तो इमकान नहीं है क्योंकि पंजाब से हमारी पाकिसान पीपल्स पार्टी की सीट निकलती नहीं निकल नहीं सकती हमारे इतने मेंबर ही नहीं है तो फरतुलाबाबर साथ कहते हैं कि फरतुलाबाबर साथ और अज़र अबानी शॉट लिस्ट हो गए हैं उनकी बिलाबल भुटो से वुलाकाद भी हुई है समारे से हाँ वो माशाआलला दोनों बड़े काबिल और दोनों बड़े मेनती और जीरक सेनेटर्ज रहें पार्लिमेंटेरियन रहें और पीपल्स पार्टी का क्या वो सारे सेनेट का दोनों वकार सारे सेनेट के वकार को बढ़ाएंगे अचा नहीं तो जो आसिफ अली जदारी साहब ने चंदन पहले ये कहा कि हम सेनिट में बड़ा बेतर परफॉर्म करेंगे हमारी पोजिशन वही रहेगी आप उससे फिर इतफाक नहीं करते नहीं हम इन्शालला बेतर रहेगी आप देखेंगे बेतर रहेगी पर पंजाब में क्यूंकि हमारी साथ सीटें हैं सारी तो उसमें तो हम नहीं ले सकते ना पर इन्शालला बेतर परफॉर्मन्स होगी ओवराल पाकिस्तान में बहुत चुक्रिया सेनेटर इतफास एहसन साथ हमारे साथ थे मोची गेट से लहौर से वाया सेटलाइट आपने उनका तफसरा सारा सुना और इसमें ये बात बड़ी वाज़ है किमसकम सेनेटर इतफास एहसन का जो पाकिस्तान के फॉरमोस कॉंस्टिशनल एक्सपर्ट है हिस्टॉरियन है एक प्रॉमिनेंट पॉलिटिशन भी है कानूनदान है अदालतों के मामलात को बहुत समझते हैं उनका ये ख्याल है कि शरीफ खानदान जो है वो पाकिस्तान के अदालती नजाम के अदलिया के जुड़ी शरी के बिगड़े हुए लाड़े हो लेकि डिक्टेशन हो रही है ये तो इस्टैबिश्मेंट का ये आमवरों का जो है एक जुजव है ये उसका एक हिस्सा है तो इस सारे माहौल के दरमयान क्या होगा चंद आने वाले दनों में ये महीना जो है फरवरी दो हजार अठारा का ये इस लحاظ से बहुत ही क्रूशल है त झाल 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 झाल